तो गाइस यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं आठ सान इंजिनियरिंग की बेस से के डेली चार्ट पे तो गाइस सबसे पहले हम लोग यह देखते हैं कि यह कंपनी अभी कौन सी ट्रेंड के अंदर ट्रेड कर रही है मतलब यह कंपनी अभी अप्ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में तो देखो गाइस यह कंपनी अभी अपनी 200 की moving average से नीचे ट्रेड कर रही है या मतलब company अभी officially downtrend में है अगर अगर आप लोग इस company की बस इतना ही चार्ट देखोगे तो आप लोग को यही लगेगा कि यह company पिछले कुछ महीनों से entirely sideways trade कर रही है, पिछले कुछ महीनों से यह company consolidated कर रही है लेकिन जब अप लोग इस company की चार्ट को थोड़ सा zoom out करोगे तब अप लोग को असली game दिख जाएगा कि सिर्फ और सिर्फ consolidation ही नहीं यह company पिछले almost एक साल से एक ही pattern के अंदर trade कर रही है जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो तो जो लोग इस company में fresh entry करने के बार में सोच रहे है उन लोगों को मैं यही suggest करूँगा कि guys simply wait for the breakout of this pattern इस pattern की breakout होने के बाद जब यह company retracement show करेगी तब retracement के बाद and stop loss लगाने के बाद अप लोग approximately 150 रुपिस की target के लिए एक बहुती बढ़िया swing trade प्लान कर सकते हो जो कि इस company की all time high है अब यह company की all time high 52 week high यह नहीं है 52 week high है यह यह company की all time high मतलब जब से यह company listed हुए तब से इस company की जो high है वो approximately 150 रुपिस से लेकर के 151 रुपिस की level जो simply इसकी breakout होने की बाद अप लोग 151 रुपिस तक की target expect कर सकते हो from this company तो अभी उन लोगों के बादे में discuss करते हैं जिन लोगों का पैसा already इस company में फसा हुआ है due to risk consolidation तो देखो guys simply अप लोगों को मैं यही suggest करूँगा कि अप लोगे ऊपर की price point देखके simply इस company से exit कर लो पाकि अगर अप लोग hold करके रखना भी चाहते हो and अप लोग ज्यादा loss होने के आद से बज़ जाओगा क्योंकि देखो अभी आप लोग साफ देख सकते हो कि यह company इस pattern के एकदम end point पे आचुकी है कभी भी इसका breakout हो सकता है and मैं एक बात आप लोगों को बोल दू कि यहाँ पर company already downtrend में trade करी रही है उसके उपर से arts and engineering एक loss making company भी है तो नीचे की side पर breakout होने की जो chance है वो slightly ज्यादा है compared to उपर की side पर breakout होने की chance and अगर by chance unfortunately नीचे की तड़ा breakout हो जाती है तो उसके बाद आप लोग approximately 49 रुपीज तक की fall expect कर सकते हो from this company बाकी मैं यही बोलूँगा कि उपर की side पर एक price point देखके exit कर लेना अगर hold करके रखना भी चाते हो तो पैंसर्ट रुपए के आसपस एक stop loss लगाने के बाद आप लोग hold करके रख सकते हो अब यह company कब breakout देगी कब देर सुरुपए की target हीट कर गी अब टर ब्रेक आउट वो इंटेरल इस company के उपर depend करता है वो कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है हो सकता है एक साल के अंदर भी हो जाए और हो सकता है कि एक महीने के अंदर भी हो जाए कुछ भी हो सकता है nobody can predict that जो इस company की chart की history बताना है वो मैंने आप लोग के चाथ share कर दिया है बाकि अगर आप लोग चाते हो तो important levels की photo खीच के रख सकते हो मतलब screen shot उठा के रख सकते हो बाकि अगर कई पर note down करना चाते हो तो वो भी आप लोग कर सकते हो तो guys that's it for this video अगले video में मिलते है guys thanks for watching and stay safe